सुप्रभात प्यारे बच्चों, मैं रजनीश पांडे ऑनलाइन क्लासेस में आपका स्वागत करता हूं। मैं आपका हिंदी अध्यापक हूं। हिंदी विषय में आपको ही पढ़ाऊंगा और हिंदी काव्यखंड का पहला पाठ हम लोगों ने पूरा कर लिया था, जिसका जिसमें सूरदास के पद हम लोगों ने पढ़े थे। इसका पाठ दूसरा है जिसका शीर्षक है राम लक्ष्मण परशुराम संवाद। तो आइए आज हम इसे मिलकर पढ़ते हैं। सर्वप्रथम मैं आपको यह याद दिलाना दूं याद दिला दूं, यह प्रसंग उस समय का है जब सीता स्वयंवर होता है होता है और वहां पर शिव के धनुष को रखा जाता है स्वयंवर रूपी शर्त के साथ कि जो इस धनुष पर प्रत्यंचा चढ़ाएगा उसी के साथ सीता का विवाह होगा। और वहां पर राम लक्ष्मण पहुंचते हैं अपने गुरु के साथ और अपने गुरु की आज्ञा अनुसार जैसे ही वह धनुष पर प्रत्यंचा चढ़ाने का प्रयास करते हैं, वह शिव का धनुष टूट जाता है। क्योंकि वह शिव धनुष राजा जनक को परशुराम ने दिया था, तो जैसे ही वह धनुष टूटता है परशुराम को पता चलता है और वह उस सभा में उपस्थित होते हैं। तदंतर वहां पर जो वाद विवाद या संवाद होता है राम लक्ष्मण और परशुराम के मध्य, उसी को यहाँ पर बताया गया है, उसी को यहाँ पर रखा गया है। तो इसे हम पढ़ने और समझने का प्रयत्न कर रहे हैं। देख लीजिए। नाथ शंभुधनु भंजनिहारा हुई है को इक दास तुम्हारा। नाथ, हे नाथ, शंभुधन मतलब शिव के धनुष को, भंजनिहारा मतलब तोड़ने वाला, हुई है क्यों एक दास तुम्हारा। जब परशुराम आते हैं और वहां पर पूछते हैं कि धनुष को किसने तोड़ा, तो सर्वप्रथम विनीत मधुर स्वर में राम उत्तर देते हैं कि हे नाथ, इस शंभु धनुष, शिव के धनुष को भंजनिहारा तोड़ने वाला आपका कोई एक दास ही होगा। आयसु काह कही किन मोही, तो आयस का अर्थ होता है आज्ञा, काह कहिए, क्या कहिए, किन मोही। उन्होंने कहा कि राम ने कहा कि आप कहिए मेरे लिए क्या आज्ञा है। सुनि रिसाय बोले मुनि कोही। अवधि में ये पूरा प्रसंग है, रामचरितमानस से लिया गया है। तो अवधि भाषा के शब्द हैं। रिस का मतलब होता है क्रोध, ठीक है, ओ, माफ करिएगा, रिस का मतलब होता है नाराज होना, कोही का मतलब क्रोध है। तो क्या कहते हैं, सुनि रिसाय बोले मुनि कोही, यह सुन करके, क्या सुन करके, जब राम ने कहा कि आप ये शिव का धनुष तोड़ने वाला आपका कोई दास ही होगा, कहिए मेरे लिए क्या आज्ञा है, तो परशुराम क्रोधित हो जाते हैं। सुनि रिसाय बोले मुनि कोही, तब ये सुन करके और क्रोध भरे वचनों में परशुराम बोलते हैं, क्या बोलते हैं देखिए, सेवक सो जो करे सेवकाई। वो कहते हैं कि सेवक सो जो करे, सेवक वह होता है जो क्या करे, सेवकाई करे, अर्थात सेवक का कार्य करे। अरि करनी करी लरे करिए लड़ाई, लड़ाई न करे। सेवक वही होता है जो सेवा करे, वो शत्रुता नहीं करता। अरि मतलब शत्रु, अरि करनी करी करी लड़ाई, वो शत्रु शत्रुओं वाला काम नहीं करता कि जिससे स्वामी और सेवक के मध्य किसी प्रकार का झगड़ा हो।
सुनहु राम जे ही शिव धनु तोड़ा, वो कहते हैं कि हे राम सुनो, जिसने भी, जे ही मतलब जिसने शिव धनु, शिव के धनुष को तोड़ा मतलब तोड़ा है, सहस बाहु सम सो रिपु मोरा, वह सहस्त्र बाहु के समान मेरा शत्रु है। रिपु मतलब शत्रु, मोरा मतलब मेरा, सम मतलब समान, सहस बाहु एक राजा थे जिन्हें परशुराम ने मारा था, जिनका वध किया था। तो वो क्या कहते हैं, जिसने भी धनुष को तोड़ा है, इस शिव धनुष को तोड़ा है, वह सहस्त्र बाहु के समान मेरा शत्रु है। सो बिलगाव बिहाई समाजा, बिलगाव मतलब अलग करिए इस समाज से। जितने भी वहां पे राजा लोग बैठे हुए थे, तो उन्होंने क्या कहा कि आप लोग जिसने भी शिव धनुष को तोड़ा है उसे अपने समाज से, अपने आप से अलग कर दीजिए, न तो मारे जइहें सब राजा, नहीं तो जितने भी यहाँ पर राजा बैठे हैं वो सभी मारे जाएंगे। उन्होंने कहा कि जिस व्यक्ति ने मेरे मेरे इस शिव धनुष को तोड़ा है उसे आप लोग अपने आप से अलग कर दीजिए ताकि मैं उसकी पहचान कर सकूं। अगर आप लोग नहीं अलग करते हैं तो आप सभी मारे जाएंगे, जितने भी यहाँ पे राजा हैं सब मारे जाएंगे। सुनि मुनि बचन लखन मुस्काने, उनके इस प्रकार के वचनों को सुन करके लक्ष्मण जी मुस्काते हैं, हंसते हैं, मंद मुस्कान करते हैं। सुनि मुनि बचन लखन मुस्काने, बोले परसुधर ही अवमाने, और परशुराम का अपमान करते हुए, अवमाने मतलब अपमान करते हुए क्या कहते हैं देखिए, बहु धनु ही तोरी लड़काई, कबहु न आस रिस कीन गोसाई। क्या कहते हैं, बहु मतलब बहुत, धनु ही मतलब धनुष, तोड़ी मतलब तोड़ा, लड़काई मतलब लड़क लड़कपन में या बचपन में। सुनि रिसाए कह, ओ माफ करिएगा, कब हुनक अस रिस कीन गोसाई। तो उन्होंने कहा कि हमने बचपन में तो इस प्रकार के बहुत से धनुष तोड़े, परंतु तब किसी ने इस प्रकार का रिस अर्थात क्रोध नहीं किया। ठीक है, कब न आस रिस कीन गोसाई, ये ही धनु पर ममता के ही हेतु। वो कहते हैं कि इस धनुष पर आपकी इतनी ममता क्यों है, इतना मोह क्यों है। ये ही धनु पर, इस धनुष पर ममता के ही मतलब किस हेतु मतलब कारण से। सुनि रिसाए कह भृग कुल केतु, कहते हैं कि हे मुनिवर, इस धनुष पर आपको इतनी ममता क्यों है, इतना मोह क्यों है। ये सुन करके जो भृगुकुल केतु, जो भृगुकुल के ध्वजा स्वरूप परशुराम थे, वह क्रोधित हो गए और क्या कहते हैं, चेतावनी देते हुए कहते हैं, रे नृप बालक काल बस बोलत तो ही न संभार, धनु ही सम त्रिपुरारु धनु विदित सकल संसार। कहते हैं हे नृप बालक, हे राजा के कुमार, काल बस, काल के वश में होकर भी तुम बोल रहे हो, तुम्हें जरा सा भी होश नहीं है, तो ही न संभार, तुम्हें जरा सा भी इस चीज का संज्ञान नहीं है। धनु ही सम त्रिपुरारु धन, ये धनुष अन्य सामान्य धनु, धनुषों की तरह छोटा सा धनुष नहीं है, बल्कि यह त्रिपुरार धनु भगवान, ये भगवान शिव का धनुष है। और यह किसे पता है? विदित सकल संसार, इस पूरे संसार को यह पता है या इस पूरे संसार में यह चीज़ जानी जाती है? तो जिसे तुम छोटी सी धनु ही कह रही हो, कह रहे हो, वह भगवान शिव का धनुष है और वह इस इस रूप में समस्त संसार में जाना जाता है। एक बार फिर से देख लें, ये प्रसंग उस समय का जब भगवान स्वयंवर में धनुष टूटता है तो वहाँ पर राम, परशुराम और लक्ष्मण का संवाद होता है। उसी में परशुराम आते हैं और पूछते हैं कि धनुष किसने तोड़ा? तो राम कहते हैं कि नाथ शंभु धनु भंजन हारा हुई है, कोई दास तुम्हारा। कहते हैं नाथ, इस धनुष को तोड़ने वाला आपका कोई दास ही होगा। आया सुका आज्ञा कही, आज्ञा दीजिए, क्या कहना चाह रहे हैं आप उस मुझसे? सुन रिसाए बोले मुनि को यह सुन करके परशुराम क्रोधित होते हैं और बोलते हैं, सेवक सो जो करे सेवकाई, सेवक वह होता है जो सेवा करे। अरि करनी करी लड़ाई, शत्रुओं की तरह वह शत्रुता नहीं करता। सुना हूँ राम जय शिव धनु तोड़ा, कहते हैं, सुनो राम, जिसने भी शिव धनुष को तोड़ा है, सहस बाहु सम सोर रवा सहस्र बाहु के समान मेरा शत्रु है, कट, बहुत ही परम शत्रु है। सो बिलगाव बिलगाव मतलब अलग करें, बिहाय समाजा उसे इस राज समाज से अलग करें ताकि मैं उसे पहचान सकूँ। और नहीं, अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो न तो मारे जई हैं सब राजा, नहीं तो जितने भी यहाँ पर राजागण बैठे हैं सभी मारे जाएँगे। सुनी मुनि बचन लखन मुस्काने, मुनिवर के वचनों को सुन करके लखन मुस्काते हैं और बोलते हैं, परशुराम की अवज्ञा करते हुए, अपमान करते हुए बोलते हैं, बहु धनु ही तोरी लड़काई, कब न सरिसकीन गोसाई। बचपन में, लड़कपन में हमने बहुत से धनुष तोड़े इस प्रकार के, परंतु तब किसी ने इस प्रकार का क्रोध नहीं किया। यह धनु पर ममता कहीं हेतु, सुन रिसाए कह भृकुल केतु। कहते हैं, इस धनु पर, इस धनुष पर आपको इतनी ममता क्यों है? यह सुन करके जो भृकुल के ध्वजा स्वरूप परशुराम हैं, वह क्रोधित हो जाते हैं और कहते हैं, रे बालक कालवश, बोलत तो ही न समार। कहते हैं, तुम काल के वश में हो करके तुम्हें जरा सा भी होश नहीं कि तुम क्या बोल रहे हो। धनु ही सम त्रिपुरार धन विदित सकल संसार। यह जो शिव का धनुष है, यह समस्त संसार में भगवान शिव के धनुष के रूप में जाना जाता है, कोई साधारण धनुष नहीं है।